एसे हो दोस्तों और हार्डवाजर में आप सभी लोगों का स्वागत है मेरा नाम है प्रदीग तो पहले बलदू की टीम हार्डवाजर के तरफ से आप सभी लोगों को हैपी हो ली बिलेटेड और उसके साथ साथ जो लोग सलूशन फ्रम लाइफ प्रोब्लेम्स चैनल से हमारे चैनल में आये हो उन लोगों को वेलकम हम लोग और भी ट्राइ करेंगे क्वालिटी कॉंटेंट प्रोडूस करने का जो आपको जरूर अच्छा लगेगा तो दोस्तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे 65,000 रुपीज के PC बिल्ड के बारे में एक्चुली ये वीडियो पहले भी हम लोग बना चुके है लेकिन उस वीडियो में थोड़ा बहुत प्रोब्लेम था इसलिए हम लोग ने वीडियो को टेक डाउन कर दिया और उसके साथ-साथ ये नया बिल्ड आपके सामने हाजिर है तो उमिधा आपको वीडियो अच्छा लगएगा देखते रहिए वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल में ने हो तो जरूर चैनल को सस्क्राइब कीजिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगए तो और हमारे साथ बने रहे ऐसे तरह के और भी वीडियो फ्यूचर में देखने के लिए आते हैं दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो प्रोसेसर में मैंने यह आप लिया है AMD Dyson 5 1600 तो 1600X मैंने क्यों नहीं लिया क्योंकि उसमें थोड़ा बहुत बेस और बूस्ट क्लॉक जादा है और उसके साथ साथ काफी सेम है और उसमें आपको कोई भी कूलिंग सलूशन नहीं मिलता इसलिए मैंने 1600 लिया है और इसमें आपको 6 कोर्स और 12 त्रेट्स मिल जाएंगे उसके साथ साथ 3.2 GHz का जो क्लॉक स्पीड है वो मिलेगा और आपको बूस्ट में 3.6 GHz मिल जाएगा और इसका जो लेवेल थी क्रैश है वो है 19 MB जो आपको कॉंटेंट क्येशन में भी इसलिए और यहाँ पे आपको रेइट स्पायर कुलिंग सलूशन भी मिल जाएगा और मैंने इस रेइट स्पायर पर्सनल यूज करके देखा है और एक बहुत ही अच्छा कुलिंग सलूशन है तो अगर आप ओवर्प्लॉकिंग ना करो तो आपको अलग से कुलिंग यूज करो तो यहाँ पे आपको टू डैम सॉट्स ब्लिंग जाएगे और उसके साथ साथ आपको डूएल चैनल मेमोरी अर्केटेक्चर का सपोर्ट भी मिल जाएगा अप टू 3200 मेगाहर्स तक अब OC भी कर सकते हो तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा यहाँ पे आप उसको एक M2 स्लोट में मिल जाएगे अडिशनल जो अगर आप चाहो तो M2 SSD भी यहाँ पे यूज कर सकते हो कोई बात नहीं और उसके साथ 4 सेटा पोर्ट तो यहाँ पे है सेटा 6GB P8 पोर्ट भी है तो अगर आप कोई हाई स्पीड SSD यूज करना चाहो सेटा SSD तो भी में तो RAM मैंने लिए है Corsair का Vengeance LPX 8GB 1 सिंगल स्टीक क्योंकि गेमिंग के लिए मुझे लगा कि 8GB से ज्यादा इक्स बग्त में हमको जरूरत नहीं है अगर आप content question करते हो तो आप 16GB के साथ जा सकते हो लगिन budget थोड़ा बढ़ जाएगा लेकिन कोई बात नहीं वह gaming में भ ले लो तो आपको dual channel का भी support मिल जाएगा मैंने एक single stick लिया है क्योंकि जो motherboard मैंने लिया है वहाँ पे और एक extra slot है तो अगर आप future proofing करना चाहते हो तो मैं कहूंगा कि 16GB का single stick ले लीजिए क्योंकि जो motherboard मैंने select किया है वहाँ पे only two dim slots है तो आप समझ सकते हो क्यों में कह रह को पता ही होगा तो मैंने सोचा कि 250 GB सही रहेगा अगर आप 250 GB लो तो आप दो या तीन गेम इज़ी इंस्टॉल रख सकते हो और अगर आपको और भी हायर चाहिए अगर आप बहुत सारे गेम्स वह एक टाइम इंस्टॉल करना चाहते हो तो मैं कहूंगा 480 GB के साथ जाने क देते हैं तो WD का जो रिप्लेस्मेंट पॉलिसी है वह बहुत ही अच्छा है अगर आपको 3 years के वी दिन कुछ भी हो जाए तो आपको एक नया SSD मिल जाएगा उसके साथ मैंने लिया है सीगेट का एक 1 TB बाराकुडा हाट डिक्स ड्राइब ट्रोडेश के लिए बिसिक जो मैंने लिया है जोटा का एक ट्विन फैन एडिशन 6 GB DDR6 इसका मेमोरी है और इसके साथ साथ आपको यहाँ पे जो कूलिंग मिलता है जोटा का तो बहुत अच्छा है आपको यहाँ पे एक्स्टेंडड वारेंटी भी मिलता है 2 प्लस 3 years का वारेंटी अगर आप कर लिजिए इससे आपको 3 year का जो एक्स्टेंडड वारेंटी है वो मिल जाएगा तो बहुत ही अच्छा है कार्ड है कूलिंग भी बहुत अच्छा है तो मैंने सोचा कि क्यों नहीं पावर सप्लाई मैंने सिलेट किया है कूलर मस्टर का MWE Gold 550 Watt का पावर सप्लाई इसमें आपको 5 years का वारेंटी मिल जाएगा इसमें बहुत ही बड़ा एक फैन है I guess 135 mm का एक फैन है तो आपको कूलिंग में भी कोई प्रब्लम नहीं होगा और 5 years का वारेंटी भी है अगर आपको future proofing करना है तो मेरे हिसाब से यह one of the best budget SMPS है Cabinet मेंने सिलेट किया है Corsier का Carbide Specs 4 तो यहाँ पर 3-4 color combination है जो आपको अच्छा लगे आप यहाँ पर लेख सकते हो इसमें 140 का जो red है उसका भी support आपको मिल जाएगा fan expansion आपको 5 मिल जाएगा और उसके साथ साथ जो 2.5 bay है वो भी है यहाँ पर 2 और 3.5 इंच का जो bay है वो है 2 तो आपको expandability के बारे में कोई problem नहीं होगा यहाँ पर और यहाँ पर जो space है वो भी काफी अच्छा है क्योंकि अगर आप GPU अगर कोई triple fan GPU भी अब लगाना चाहो तो आप यहाँ पर लगा सकते हो और उसके साथ साथ 2 years का जो warranty है वो भी आपको मिल जाएगा और side में तो temper class है लुक्स भी आपको काफी ज़्यादा देगा अगर आप चाहो तो showcase कर सकते हो सामने RGB fans लगा सकते हो थोड़ा बहुत अच्छा looks आपका cabinet को दे दिएगा और उसके साथ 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 से तो बहुत ही तो दोस्तों ये था 65,000 रुपीस का बिल्ड उमीद है आपको वीडियो अच्छा लगा मैंने थोड़ा बहुत compromise किया है RAMS के section में क्योंकि मुझे लगा कि 8GB गेमिंग के लिए इस वक्त छिखे लेकिन इन future क्या होगा मुझे पता नहीं और उसके साथ साथ जो motherboard मैंने लिया है वहाँ पे only two dim slots है इसलिए मैंने मेरा best कोशिश किया कि 16GB अगर लिया जाए तो लेकिन वो नहीं हो पाया RGB मुझे लिना पड़ा लेकिन मैं आपको कहूंगा कि आपके पास अगर आप future profiling करना चाहते हो तो 16GB का एक stick अब लिजिए और in future अगर आप चाहो तो और 16GB आट क का आपका कोई जरूरत है उसके साथ साथ dual channel memory support भी है motherboard में तो आपको RGB का अगर दो stick हो तो dual channel में चला जाएगा तो उससे थोड़ा बहुरत आपका advantage मिलेगा और 1660 Ti मैंने लेके आया हूँ 65,000 में और processor motherboard भी मुझे लगा ठीक टाक है overclocking के लिए आपको cooler चाहिए अगर आप कि overclocking करना पड़ेगा लेकिन मुझे नहीं लगता कि gaming के लिए उसमें जो 3.6 GHz तक speed है Ryzen 5 1600 में मुझे नहीं लगता कि अगर आप 1080p gamer हो आपको लगेगा overclocking तो मुझे नहीं लगता पर अगर आप enthusiastro अगर आप करना चाहते हो तो एक dedicated water cooler AIU जो cooler होता है वो ले लीजिए आपको कोई problem नहीं होगा तो दोस्तो आज के लिए इतना ही आप से मिलते हैं अगले वीडियो में